Hello guys, this is Prince और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Galaxies के बारे में और Universe के बारे में। क्लास सिक्स्थ Geography के पहला चैप्टर सौरमंडल में पृथ्वी का टॉपिक आकाशगंगा और ब्रह्मांड, यानी आकाशगंगा क्या होती है और ब्रह्मांड क्या होता है। तो चलिए जानते हैं। गाइस, हमने पिछली वीडियो में बात किया था कि जो है उल्का पिंड क्या होता है, ठीक है। उससे पहले हमने बात किया था कि क्षुद्रग्रह क्या होते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आकाशगंगा और ब्रह्मांड के बारे में। तो आकाशगंगा क्या होता है, Galaxies जिसे हम कहते हैं, Galaxies क्या होते हैं, तो चलिए जानते हैं। दरअसल आकाशगंगा लाखों तारों का एक समूह होता है। अब जैसे हम प्रैक्टिकली समझने का प्रयास करते हैं कि हमारा सूर्य एक तारा है और हमारे सौरमंडल में सूर्य एकमात्र तारा है, उसके चारों ओर आठ ग्रह जो है चक्कर लगाते हैं, बहुत सारे क्षुद्रग्रह, उल्कापिंड और उपग्रह भी हैं जो उसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं, ठीक है। तो सूर्य एक तारा हुआ। अब सूर्य जैसे लाखों करोड़ों ताराएं, समझो लाखों करोड़ों तारे मिलकर जो एक समूह बनाते हैं उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं Galaxy, आकाशगंगा। यानी लाखों तारों का समूह, लाखों तारों, बादलों एवं गैसों का एक समूह, उसे हम क्या कहते हैं, आकाशगंगा। शॉर्टली हम कह सकते हैं लाखों तारों का समूह को हम क्या कहते हैं, आकाशगंगा कहते हैं। अब एक चीज़ और कि प्रत्येक आकाशगंगा का अपना नाम होता है, ठीक। जैसे हम जिस आकाशगंगा में हैं उसका नाम है Dugdhmekhla, उसका क्या नाम है, Dugdhmekhla, इंग्लिश में कहते हैं Milky way, ठीक है। तो हम जिस आकाशगंगा में रहते हैं उसे कहते हैं Dugdhmekhla, ठीक है। और प्रत्येक आकाशगंगा का अपना एक नाम होता है। जैसे हमारा सौरमंडल, हमारा सौरमंडल में एक तारा सूर्य है, ठीक है। तो हमारा सौरमंडल हमारे Dugdhmekhla आकाशगंगा का एक बहुत छोटा हिस्सा है। अब इस Dugdhmekhla आकाशगंगा में लाखों करोड़ों तारा पाए जाते हैं, पाए जाते हैं, ठीक है। पता नहीं कितने सारे ग्रह पाए जाते होंगे, इसके विषय में हमें कोई जानकारी नहीं कि ब्रह्मांड कितना बड़ा है, Galaxies के विषय में हमें ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन फिर भी अभी जो खगोल शास्त्री वो इस संबंध में काम कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने क्या जाने, हमने जाना कि लाखों तारों का समूह, बादलों एवं गैसों की एक प्रणाली को हम क्या कहते हैं, आकाशगंगा, ठीक है। प्रत्येक का अपना नाम होता है। Dugdhmekhla हमारा सौरमंडल जिस आकाशगंगा में स्थित है उसका नाम है Dugdhmekhla, ठीक है। और आकाशगंगा क्यों, यानी कि इसका नाम आकाशगंगा ही क्यों रखा गया। अगर हम इसे you know अगर डिवाइड करते हैं, आकाश प्लस गंगा, यानी आकाश में बहने वाली गंगा। <laughs> देखिए है क्या, प्राचीन समय में जो लोग थे उन लोगों का ये मानना था कि जिस तरह पृथ्वी में एक जल की जो है नदी बहती है, गंगा बहती है, वैसे आकाश में भी एक प्रकाश की गंगा बहती है। उस आधार पर उन्होंने क्या रख दिया था नाम, रात के समय जो हमें तारे दिखाई देते हैं, देखिए देखिए आपने ध्यान दिया होगा कि रात के समय कितने सारे तारे दिखाई देते हैं, तो ये हमारे Dugdhmekhla आकाश गंगा का ही एक भाग है, नो पूरा नहीं है, सिर्फ एक भाग है, हैं। तो जो आकाशगंगा इसीलिए नाम पड़ा आकाशगंगा, क्यों? क्योंकि प्राचीन समय में लोगों के मानना था कि आ, जो है आ, आकाश में जो है प्रकाश की एक नदी बहती है, इस आधार पर उन्होंने नाम रख दिया आकाशगंगा। तो Galaxies आप समझ गए अच्छे से। चलिए जानते हैं ब्रह्मांड क्या होता है।
Universe किसे कहते हैं? देखिए, जिस तरह लाखों करोड़ों तारों के समूह, बादलों में गैसों की एक प्रणाली को हम क्या कहते हैं, आकाशगंगा कहते हैं, ठीक वैसे ही लाखों करोड़ों आकाश गंगाओं से मिलकर निर्मित होता है ब्रह्मांड। कितनी आकाशगंगा है ब्रह्मांड में, हमें कुछ जानकारी नहीं, हमें इसके बारे में कोई जानकारी नहीं कि ब्रह्मांड कितना बड़ा है, इसमें कितनी सारी आकाशगंगा हैं, लेकिन हमें इतना पता है कि लाखों करोड़ों आकाशगंगाओं से मिलकर ही ब्रह्मांड का निर्माण हुआ है। ठीक है, कितना बड़ा इसके विषय में कोई जानकारी नहीं है। खगोल शास्त्री इस संबंध में लगातार काम कर रहे हैं, लेकिन ये कितना बड़ा है अभी तक कोई इसका कोई कुछ प्रमाण नहीं मिल पाया है। हम सिर्फ इतना जानते हैं, जैसे हम क-, हम सोचें कि हमारा ब्रह्मांड से क्या संबंध है, तो हम सिर्फ इतना जानते हैं कि हम इस ब्रह्मांड का एक हिस्सा जरूर हैं, और ये कितना बड़ा है, कितने सारे ग्रह हैं, क्षुद्र ग्रह, तारे हैं, आकाशगंगा है, हमें कुछ इसके विषय में जानकारी नहीं है। अब जैसे हमारा ब्रह्मांड से संबंध तो हम प्रैक्टिकली समझने का प्रयास करते हैं, आप जो साइड में वीडियो चल रही होगी उससे भी आप समझने का प्रयास कीजिएगा। तो हम ब्रह्मांड से, हमारा ब्रह्मांड से संबंध क्या है? देखिए, हम पृथ्वी पर रहते हैं, हम पृथ्वी पर रहते हैं ना, तो हम पृथ्वी पर रहते हैं और पृथ्वी हमारे सौरमंडल का एक हिस्सा है। भाई सौरमंडल में आठ ग्रह, उसी में से एक ग्रह क्या है? पृथ्वी। तो हम पृथ्वी पर रहते हैं और पृथ्वी सौरमंडल का एक हिस्सा है। और हमारा सौरमंडल Dugdhmekhla आकाशगंगा, हमारे आकाशगंगा क्या नाम है जिसमें सौरमंडल स्थित? Dugdhmekhla. तो हमारा सौरमंडल जो है Dugdhmekhla आकाशगंगा पे स्थित है, जिसमें करोड़ों जो है तारे पाए जाते हैं, पता नहीं अरबों सौरमंडल पाए जाते होंगे। ठीक है, तो हमारा सौरमंडल क्या है? Dugdhmekhla आकाशगंगा का एक पार्ट है। और करोड़ों आकाशगंगाएं मिलकर, यानी अगर हम एक ब्रॉडली देखें तो ये सब मिलाकर किसका निर्माण होता है? ब्रह्मांड का निर्माण होता है। आई होप आप समझ गए होंगे कि Galaxies क्या होते हैं, Universe क्या होते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।